आज राजस्तान में भारती जिन्ता पार्टी के नेता अपने आपस के वर्चस्व की लड़ाई में पीस लाग युवा बेरोजगरों के बविश्य के साथ खिलवाड कर रहे हैं बिस लाग युवाँ के साथ केवल और केवल आपस में मैं बड़ा कौन मैं बड़ा कौन और अपने आला कमान को खुस करने के लिए किरोडी मिना जी और सतीस पूनिया जी दोनों राजस्तान के युवाओं के हितों के साथ में कोटारा गात कर रहा है पेपर लीक पेपर चोरी पहली गटना नहीं है लेकिन ये पहला उदारन है जब सरकार ने आगे बढ़ करके जब सूचना मिली SOG को जांस दी और SOG को ये कहा गया कि आप पूरी तह तक जाईए इसमें कोन सी गेंगे काम कर रही हैं किस परकार से कर रही हैं उसको पूरी तरीके से समप्त करना है ये हमारी सरकार का एतियासिक पैसला पहली वार राजस्तान में जो करमचारी सलिप्त पाया जाएगा उसको बर्खास्की का निरना किया गया वो इसलिए किये गे कि राजस्तान के युवा के आसिरवाद से हमारी सरकार कॉंग्रेस के सरकार बनी है उस युवा को जो हमने हमारे जन गोशना पत्तर में कहा ताकि हम आपको रोजगार देंगे नोकरी देंगे उस नोकरी की दिशा में हम हमारे तीन साल में उनके तीन साल से ज्यादा नोकरियां दे चुके और आगे उनकी पांस साल में जितनी नोकरियां दी उससे हम कहीं ज्या पाए और सरकार गिराने का सडियन तर किया वो ओंदे मों गिरे उससे बोखलाई वे दिल्ली में बैटे वे बाजबा के नेता अमिर्शा जी बोधी जी और उसके साथी और यहां पर दो गुरूप बल्कि तीन गुरूप है वसुंदरा राजे जी का गुरूप सतीश पूनिय प्रदेश अद्देख से उनका गुरूप और किराडी मिनाजी एकला चलो रहे अपना गुरूप यह तीनों गुरूपों ने अपनी रह वर्चस्व की लडाई में 20 लाख राजस्तान के युवाओं को सपनों को चक्ना चूर करने का काम किया उनको इंतजार करना चाहिए ता एसो जी का और मैंने पहले भी कहा था पी सी सी प्रेजेंट के नाते और तत्कालिन सिक्षा मंतरी के नाते कि आप कोई भी क्ल्यू बताईए कोई भी सूचना दीजिए सरकार पूरी तरीके से जांच करेगी जब भजनलाल नहीं मिल रहा था तो एक डेड़ मेने तक यह जांच धीमे पड़ गई मैंने मानिय मुखे मंतरी जी को आकर के कहा इसी लोन में हम बैटे थे कि मुखे मंतरी जी युवाओं के कारण से हम लोग आए हैं युवाओं ये मैसूस करता है कि इस जांच को पूरी तय तक ले जाना चाहिए इन्होंने तुरंत टेलिफोन उठ है और असोग राठोर जी को कहा कि ये जांच आगे क्यों नहीं बढ़ रही है उन्होंने कहा बजनलाल विश्णोई हमें मिल नहीं रहा है हम लगा रखें आदमी जूई मिल जाएगा हम इसकी तय तक चले जाएगा इनको इंतजार करना चाहिए था और अगर एसोजी ये कह कोई बात करती है तो उसके बाद में उस तरीके से सरकार फैसला करती है लेकिन इनको तीन साल में एंटिकमेंसी पैदा नहीं कर पाए पच्छेस में से 25 सांसत एक रुपया देली कोडी ला नहीं पाए राजस्तान के विकास के लिए इसलिए टार्गेट करके सरकार बदनाम कैसे हो मुख्य मंतरी बदनाम कैसे हो गोविन डूटासरा बदनाम कैसे हो और दूसरे लोग बदनाम कैसे हो यह सडियंतर किया गया हमारे खिलाब तो सडियंतर करो बदनाम करो अगर हम सच्चे है तो सच्चे रहेंगे इनके बदनाम करने से हम में से कोई भी बदनाम होने वाला नहीं है लेकिन इन्होंने आज पाप किया उन 20 लाख लोगों के भविश्य के साथ क्योंकि ये भरती भी बुख्य मंत्री जी ने इसलिए बढ़ाई है कि युवा जिसके कारण से हम सरकार से आये उनके भविश्य के साथ किलवाड नहीं होना चाहिए और देश में आज जिससे युवाओं का सरकार के प्रति विश्वास जमा रहे इसलिए आज ये जो फैसला किया गया है बास सट अच्जार की भरती हो गई आगे चल करते नेमों में संसोधन भी इसलिए सोच समझ करके पाट्टे की तरफ से भी हमने सुझाव दिया कि कौवरेश का कार्य करता और नेता महने मुख्यमंद्री ये चाहते हैं कि इसमें और पार्दी से तरलाई जाए और कड़ा कानून बनाया जाए इनोंने कार राजस्तान की विदान सवा में कानून बनाएंगे विपक्स के भी सुझाव लेंगे एक रिटाइड जस्टिस की अत्यक्स्ता में इनोंने कमिटी भी बनाई है उसके भी सुझाव लेंगे और हम दो एक्जाम इसलिए करवा रहे हैं कि 101 परसेंट पारदर्शीता रहे किसी तरीके क्योंकि एक एक्जाम जब सेलेक्शन की हो जाती है तो फिर आदमी येन केन परकरन प्रियास करता है और समझ कहीं न कहीं को चूक हो यह पहली सरकार है जब ऐसो जी नहीं यह बताया कि कि टेपर रखने में चूक हुई है पत्काल बोड के आदी रात को अध्यक्ष को परखात किया गया इस्तिफा भी ले सकते थे लेकिन नहीं इसलिए कि हमारी नियत में मांदारी हमारे कंकन में मांदारी और हम यहों के करती की है जिसको एक तरीके से जो जिम्मेदारी दिये वो सही तरीके से नहीं निवा पाए तो उसको बरखास्त किया बोड के सचीव को निलंबित किया बातें बड़ी-बड़ी करते हैं यह लोग बात किस प्रकार से मुख्यमंत्री जी ने कहा कहां से क्या तार जुड़े में कैसे सूचना यह आ रही हैं यह सब दूद का दूद पानी-पानी होने वाला है पानी-पानी हो जाएगा चिंता करने की बात नहीं है मेरे उपर व्यक्तिकत रूप से अगर किसी भी नेता ने कोई आरोप लगया है एक ऐलपिंकी नौप जितना आरोप सा भी दगर दे इस रीट भरती परिक्ष़ार मेरे या मेरे परिवार के सामील होने लेकिन मेरे परिवार के तैरा लोगों ने एक जाम दिया मैं विदाण सभा में बताने वाला था मेरे परिवार के तेरा लोगों ने एक्जाम दिया तेरा में से एक भी पास निया इनको सरम आनी चाहिए सुभास गरग जी के पीएसो के लिए अभी किरोडी जी ने बोला कि वो पास हो गया पेपर लीक हो गया एक सो पचास में से 29 नंबर आये हैं सरम आनी चाहिए यह यह यहाओं के भविश्य के साथ खिलवार कर रहे हैं यह कोई छोटी बोटी बात नहीं है आप किसी के उपर मन मर्जी है जैसे आरोप लगा दो अगर हिम्मत है तो तक्थे सद लाइए मैं आप में से और बीजेपी क के तमाम मेता जो अपने आपको तुरपखा समझते हैं मैं उनको कहूंगा कि आप जाच कीजिए अगर रीट के इस पेपर के अंदर गोबिन सिंग डोटासरा का कोई रिष्टेदार या उसका परिवार अगर सामिल में जाए तो मैं पुना कहना चाहता हूं मैं उसी दिन र पक्वास इस तरह की घिनोनी हरकत ये केवल इसलिए कि इनके पास में राजस्तान की सरकार के गुड गवर्णेंस के खिलाब कोई मुद्दा लोग अलवर की गड़नागा सीबिया तो जांस देदी आपकी केंदर में सरकार है सीबिया इसे तुरंद जांस कराओ और परदा कि आपको पस्वदरा जी। इसकी जांस देदी आप उस दिन कर रहे थे हमारे नेताओं का नाम ले रहे थे को उनके सलीप्ता आप जांस कराओ जेल में डालो किसी को मैं हूँ जोसी तो मुझे डालो अगर और को नेता है तो और को डालो लेकर तुप्वरे काले हो कोईले क तुम हमकारी सप्रेदी में क्या दाग लगा होगे इनकी उकात नहीं है इनमें हिम्मत नहीं है उन्होंने केवल इतना काम कर दिया कि जिन युवाओं को हम मैंने डेड़ मैंने में 32,000 युवाओं को नोक्री देना चाहते हैं उसमें से आदे बच्चों को अब 4-6-8 मैंने इ बजट ला रहे हैं और पर दे देंगे लेकिन हम हमारे प्रदेश के युवाओं को नोक्री देखे रहेंगे चाहिए कितना भी जूप प्रपंट फैला लें ये कभी काम्याप नहीं है धन्यों